Dear students, welcome back to all of you. I am gireesh singh. मेरे प्यारे बच्चों, आज हम a letter to God के शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चंस पढ़ेंगे। इस लेसन्स को मैंने पूरा पढ़ा दिया है। यदि आपने उस वीडियो को नहीं देखा है तो प्लीज़ आप मेरे वीडियो की लिस्ट में जाएँ और वहाँ से देख सकते हैं। A letter to God पूरा लेसन मैंने आपको हिंदी में एक्सप्लेन करके दिया है। तो प्यारे बच्चों, आज हम लोग a letter to God के जो भी जितने शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चंस बनते हैं Rajib बुक से, <clears throat> Rajib बुक के सारे वन बाई वन करके शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चंस आपको मिल रहे हैं। तो देखिए, पहला Rajib बुक का क्वेश्चन ये है, अ, दिखाता हूँ कि Rajib बुक का फर्स्ट क्वेश्चन है कौन सा। एक मिनट, वो उसे भी खोल लेता हूँ। हम्म, कहाँ पर, एक मिनट, मैंने सेव किया है। गैलरी फाइल मैनेजर में जाता हूँ। फाइल मैनेजर में आने के बाद में मैंने फ़ोटो ली थी, तो इमेज में होना चाहिए। इमेज में, हाँ, इमेज में देखें, ये यहाँ पर क्या दिया गया है, ये ट्वेल्थ का है, तो फिर ये किस क्लास का है? नहीं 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 नहीं, ये भी ट्वेल्थ का है। <clears throat> मुझे लगता है मैंने क्वेश्चंस जो है कि फ़ोटो ली नहीं है। अब आप अपनी टेक्स्ट बुक खोल लें और वहाँ पर देखें, पहला क्वेश्चन आपका Rajib बुक का यही है, what are rain drops compared to and why. Rajib book के सारे क्वेश्चंस हैं वन बाई वन। ओके, तो चलिए पहला क्वेश्चन देख लेते हैं कि कैसे आंसर लिखा गया है। प्यारे बच्चों, पेन कॉपी ज़रूर साथ में लें और नोट डाउन भी करते जाएं, समझते जाएं, सुनिए पूरा और फिर नोट कर लीजिए। वीडियो पॉज करके आप, अ, नोट जरूर करें। <clears throat> What are rain drops compared to, rain drops की तुलना किससे की गई है, पानी की बूंदों की तुलना किससे की गई है, एंड वाई, और क्यों की गई है। <clears throat> Rain drops are compared to sand, तो रेन ड्रॉप्स माने पानी की बूंदों की तुलना सेंट से की गई है। सेंट, अब देखिए प्यारे बच्चों यहाँ पर ध्यान देना, अ, सेंट, एक सेंट तो वो होता है जिसकी spelling S C E N T होती है, ये सेंट इत्र होता है, तो इसकी बात नहीं हो रही, ये सेंट जो है मुद्रा की बात हो रही है, सी ई एन टी। ठीक है, आपके लेसन में था कि नहीं था सेंट, तो बस वही मैंने लिखा कंपेयर टू सेंट या पीसोज, पीसोज से उसने तुलना की थी, सेंट से तुलना की थी रेन ड्रॉप्स की। ठीक है, और क्या तुलना की थी वो भी मैंने लिख दिया। Big drops are ten cent, उसने कहा था पानी की जो बड़ी बूंदें हैं बिग ड्रॉप्स वो हैं कितने सेंट के बराबर, टेन सेंट पीसेस के बराबर। और लिटिल वंस और जो छोटी वाली हैं वो प्यारे बच्चों कितने के बराबर हैं, फाइव्स के बराबर हैं। ठीक है, याद रखना है आपको, फाइव्स के बराबर हैं। बिकॉज क्योंकि, वही पूछा गया था, क्योंकि it was important for Lencho's crops, क्योंकि ये जो वर्षा थी इम्पॉर्टेंट थी किसके लिए, लेंचो की फसल के लिए। ओके, बड़ा ही सरल और अच्छा सा क्वेश्चन है आपकी टेक्स्ट बुक से। <coughs> क्वेश्चन नंबर सेकंड देखिए, ये भी आपकी टेक्स्ट बुक का, मतलब Rajib book यदि आपके पास है तो आप उसमें बिल्कुल नोट करें, वहाँ से आप देखें कि क्या सेकंड क्वेश्चन यही है, तो आपको यही क्वेश्चन मिलेगा। What promised a good harvest, अच्छी फसल का वादा कौन करता था, व्हाट क्या करता था। तो देखिए the field of ripe corn, पके हुए चावल की जो फसल थी उसके जो खेत थे, the field of ripe corn, पके हुए चावल की फसलों के खेत, डॉटेड विद फ्लावर्स जो कि फूलों से लदे हुए थे। ऑलवेज प्रॉमिस दैट माने वे हमेशा वादा करते थे काहे का, गुड हार्वेस्ट का। तो प्यारे बच्चों देखिए क्या है, वाट हटाइए और वाट की जगह इतना लगा दीजिए। ठीक है, the field of ripe corn dotted with flowers और दैट इतना लगा के फिर वही लिख देना है। Rajib book का थर्ड क्वेश्चन प्यारे बच्चे देखते हैं। देखिए प्यारे बच्चों, how did Lencho's prediction come true, Lencho की जो प्रिडिक्शन थी वो सत्य कैसे हुई थी। तो लेंचोज प्रेडिक्शन अबाउट रेन, पानी के बारे में जो लेंचो की प्रेडिक्शन थी वो कैसे ट्रू हुई थी, केम ट्रू माने सत्य हुई। As it was during the meal, जैसा कि ड्यूरिंग के मील के दौरान की बात है। That just as Lencho had predicted, जैसा कि लेंचो ने भविष्यवाणी की थी। Big drops of rain began to fall, पानी की बड़ी बूंदें गिरने लगी थीं। ठीक है, तो इस तरह से लेंचो की प्रेडिक्शन पानी के बारे में सत्य हुई थी। अ, कब कब पानी की बूंदें गिरने लगी थी? ड्यूरिंग द मील टाइम, भोजन के समय की बात है। क्वेश्चन नंबर फोर्थ देखते हैं।
आपकी Rajib book में पूछा गया था, why was Lencho soul with, with sorrow. ठीक है, इंपॉर्टेंट इसको लिख लो, मोस्ट इंपॉर्टेंट, सारे क्वेश्चंस आपको तैयार करने हैं। Why was Lencho soul filled with sorrow, Lencho की आत्मा सारो से, दुख से कैसे भर गई? तो Lencho soul was filled with sorrow, Lencho की आत्मा दुख से भर गई क्योंकि हिज क्रॉप्स, उसकी फसल, वर टोटली डिस्ट्रॉयड, क्योंकि उसकी फसल पूर्णतः नष्ट हो गई थी। ठीक है, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट में प्यारे बच्चों इसको नोट करना। क्वेश्चन नंबर फिफ्थ है, क्वेश्चन नंबर फाइव है, why was the family not really upset. Lencho की जो फैमिली थी वो रियल में अपसेट क्यों नहीं थी? तो the family was not really upset, यहाँ से लिख दिया बाज लगाकर, बिकॉज क्योंकि they had faith in God, क्योंकि उनका ईश्वर में विश्वास था इसलिए अपसेट नहीं थी। एंड दे न्यू, और वो जानते थे कि क्या जानते थे, no one dies of hunger. आपकी टेक्स्ट बुक में बिल्कुल सेम ऐसे ही लाइन है, no one dies of hunger, कोई भूख से नहीं मरता, वो ये भी तो जानते थे, इसलिए फैमिली रियल में अपसेट नहीं थी प्यारे बच्चों। आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स। सॉरी थोड़ा जुकाम हो गया है, खांसी। Why did the postmaster send a reply to Lencho's first letter address to God? जो भगवान के नाम का एक पत्र था, तो पोस्ट मास्टर ने लेंचो को उसका रिप्लाई क्यों भेजा था? आपको पता है ना कि क्यों भेजा था, इसीलिए तो भेजा था कि उसका भगवान से विश्वास डगमगाए ना, उसका भगवान पर से विश्वास दूर ना हो जाए, इसलिए उसने उस लेटर का जवाब देने की इच्छा जाहिर की थी। लेकिन उसे क्या पता था कि उसके लिए उसे पैसे भी चाहिए, लेकिन फिर भी उसने पैसे एकत्र किए और रिप्लाई भेजा। पैसे भेजे थे, भेजे थे कि नहीं भेजे थे बच्चों? बिल्कुल भेजे थे। तो आंसर देख लेते हैं। The postmaster sent a reply to Lencho's first letter. Postmaster ने लेंचो के फर्स्ट लेटर का रिप्लाई भेजा एड्रेस टू गॉड, जो भगवान के नाम का था, in order, in order not to shake, ताकि हिले ना, नॉट टू सेक डगमगाए ना, हिज फेथ उसका विश्वास, इन गॉड भगवान में, ताकि उसका भगवान में से विश्वास ना डगमगाए। ठीक है, तो यहाँ से आपको इतना ही सिर्फ याद करना है, देख लीजिए इम्पोर्टेंट भी है। <coughs> इस क्वेश्चन को भी आप इम्पोर्टेंट लिख लें ज़रूर।
क्वेश्चन नंबर सेवन, देखिए आपकी टेक्स्ट बुक में टेन क्वेश्चंस दिए गए हैं। Ten questions have been given in your text book, in your Rajib text book. Okay, तो और मैंने क्या किया, I have provided, uh, ten out of ten questions, मैंने दस में से दस के आंसर यहाँ पर दिए हैं। How was Lencho helped, Lencho की हेल्प कैसे की गई थी? The post master asked for money, post master ने क्या किया था, पैसे मांगे थे फ्रॉम हिज एम्प्लॉयज़, अपने कर्मचारियों से जो पोस्ट ऑफिस में काम कर रहे थे ना, उनसे पैसे मांगे थे कि नहीं मांगे थे। He himself gave part of his salary, उसने अपनी सैलरी का भी पार्ट दिया था। ही माने उसने, हिमसेल्फ माने स्वयं, गेव माने दिया, पार्ट माने हिस्सा, ऑफ हिज सैलरी माने अपनी सैलरी का। फाइनली अंत में क्या हुआ, he was able to send the farmer only a little more than half, और अंत में वह उस फार्मर के पास में, लेंचो के पास में, वाज एबल माने समर्थ हुआ, टू सेंड माने भेजने में, only a little more than half, half से थोड़ा अधिक ही रुपए भेजने में वह अंत में समर्थ हुआ था। ठीक है, तो कैसे हेल्प की, इस तरह से हेल्प की। उसने, अ, एम्प्लॉय से पैसे मांगे थे और स्वयं अपनी सैलरी का हिस्सा दिया था। यदि किसी को कुछ कम याद होता है तो आप सिर्फ यहाँ तक ही याद कर लें, सैलरी तक। ठीक है, और थोड़ा और एक लाइन बढ़ाना चाहते हैं तो यहाँ तक बढ़ा सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। <coughs> क्वेश्चन नंबर एट देखते हैं। Why was Lencho angry when he receive the letter? Most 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 important, अपनी कॉपी में इसको लिखें। <coughs> लेंचो एंग्री क्यों हो गया था? जैसे ये देखो कैसे एंग्री है, इसी तरीके से लेंचो एंग्री हो गया था जब उसे पत्र मिला था। वो पूछा गया क्यों। Lencho was angry when he receive the letter. Lencho angry हो गया था जब उसे पत्र मिला, बिकॉज क्योंकि, अब यहाँ से बड़े ध्यान से देखिए, ही गॉट ओनली सेवेंटी पीसोज, उसे केवल सेवेंटी पीसोज मिले थे, केवल सत्तर पीसोज मिले थे, जबकि उसने हंड्रेड मांगे थे, भगवान से मांगे थे कि नहीं। <coughs> तो वही लिखा, वाइल माने जबकि, ही माने उसने, आज माने मांगे थे, फॉर अ हंड्रेड, एक सौ हंड्रेड, उसने सौ हंड्रेड मतलब एक सौ हंड्रेड मांगे थे और मिले seventy pesos. This is the reason Lencho was angry, यही एक रीजन था जिससे लेंचो एंग्री हो गया। Question number nine, <coughs> do you think the post office employees were a bunch of crooks? क्या आपको लगता है कि पोस्ट ऑफिस के जो, सॉरी, जो पोस्ट ऑफिस के कर्मचारी थे, क्या आपको ऐसा लगता है कि पोस्ट ऑफिस के कर्मचारी वर माने थे बंच ऑफ क्रुक्स माने बेईमानों का समूह, क्रुक्स माने बेईमान और बंच माने समूह। क्या आपको ऐसा लगता है कि पोस्ट ऑफिस के जो कर्मचारी थे वो बेईमानों का समूह थे? इंपॉर्टेंट है, तो बेईमान तो नहीं थे प्यारे बच्चों।
उन्होंने तो लेंचो की मदद की थी पैसे देकर, लेकिन लेंचो को ऐसा लगा कि उसके जो थर्टी सेंट्स कम आए हैं वो इन कर्मचारियों ने ही खा लिए हैं बीच में। तो यहाँ आंसर लिखेंगे नो, नहीं, the post office employees were not a bunch of crooks. तो ये पूरे का आंसर आपका यहीं तक पूरा हो जाता है, क्रुक्स तक, यहाँ तक, ठीक है। लेकिन ये लाइन अगर लिख दोगे तो सोने पर सुहागा होगा, फिर कहने ही क्या। इस एक लाइन को ज़रूर जोड़िए, मेरी, मैं बगैर इस लाइन को जोड़े रह नहीं पाया, तो प्लीज़ आप इसको भी नोट डाउन करें। और तब मान लो आपको याद नहीं होता है तो फिर आप यहाँ तक याद कर लें, क्रुक्स तक, ठीक है। तो no, the post office employees were not a bunch of crooks, जो पोस्ट ऑफिस के एम्प्लॉयज़ थे वो बंच ऑफ क्रुक्स नहीं थे, बेईमानों का समूह नहीं थे। वाइल जबकि they were obliged to give something for an act of charity, बल्कि उन सबने क्या किया था, जो चैरिटी का एक काम था, एक्ट ऑफ चैरिटी माने नेकी का काम, उस नेकी के काम में उन सबने क्या किया था, कुछ न कुछ गिव समथिंग, कुछ न कुछ दिया था, ठीक है। तो वो बंच ऑफ क्रुक्स नहीं थे। और लास्ट क्वेश्चन है प्यारे बच्चों, लास्ट क्वेश्चन है आपकी Rajib book का लास्ट क्वेश्चन है, शॉर्ट आंसर क्वेश्चन। आज के बाद आपको अब कहीं भी नहीं पढ़ने पड़ेंगे, किसी चैनल पे नहीं जाना है, बस आप जो है पूरा वीडियो देखें और नोट कर लिया हो सब, ठीक है। Why sorry was Lencho surprise to find a letter for him with money in it? क्या लेंचो सरप्राइज हुआ था to find a letter for him with money, जब उसे लेटर मिला जिसमें पैसा आया था, क्या उसे देखकर सरप्राइज हुआ था? वाई माने फिर क्यों नहीं हुआ? तो no, Lencho was not surprise to find the letter with money. Letter के बाद में प्यारे बच्चों, लेटर के आगे आप विद मनी और जोड़ दें, मैंने थोड़ा ध्यान नहीं दे पाया होगा, विद मनी छूट गया। लेटर के आगे जैसे इसमें लिखा फॉर हिम विद मनी, तो लेटर के आगे पूरा वही लिख दें फॉर हिम विद मनी, ठीक है। फिर बिकॉज से जोड़ेंगे, बिकॉज, यहीं से आपको सिर्फ आंसर लिखना है, because of his confidence in God. तो सरप्राइज वो क्यों नहीं हुआ? बिकॉज ऑफ माने होता है के कारण, किसके कारण? अपने विश्वास के कारण। किसमें? इन गॉड, भगवान में। भगवान में अपने विश्वास के कारण उसे बिल्कुल भी सरप्राइज नहीं हुआ था, because of his, because of his confidence in God. सिर्फ इतना ही आंसर है और अच्छा क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट है, इसको इंपॉर्टेंट में लिख लें, ठीक है। उम्मीद करता हूँ कि आपको मेरा ये वीडियो पसंद ज़रूर आया।